ओके हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? मैं हूं वीसी और आप देख रहे हैं Born to Invest YouTube channel. इस वीडियो में हम nifty के बारे में बात करेंगे। जो हमारा nifty है वो next week कौन सा मूव दे सकता है, कहाँ इसके सपोर्ट रहेंगे, कहाँ इसके रेजिस्टेंस रहेंगे और कौन सी रेंज में ये ट्रेड करेगा। तो दोस्तों, अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और जो बाजू में घंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीजिए, जिसको आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो पहले हम nifty का ऑप्शन चेन एनालिसिस कर लेते, बाद में हम nifty का टेक्निकल एनालिसिस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या इसके सपोर्ट रेजिस्टेंस है। तो जब हम nifty को देख रहे हैं तो अभी ये 10,600 के आसपास इसकी क्लोजिंग हुई है। तो पहले हम क्या करते हैं, कॉल साइड से रेजिस्टेंस फाइंड करने की कोशिश करते हैं, पुट साइड से सपोर्ट फाइंड करने की कोशिश करते हैं। तो जब हम पुट साइड देख रहे हैं तो आपको इधर क्या है कि तीन स्ट्राइक प्राइस पे सबसे ज़्यादा ओआई बिल्डअप दिख रही है। उसमें जो पहली स्ट्राइक प्राइस है वो है 10,400 की पुट ऑप्शन पे। उसके बाद हम देखते हैं तो 10,000 का लेवल आ रहा है और उसके बाद देखते हैं तो 10,500। तो ये तीन स्ट्राइक प्राइस है जहां सबसे ज़्यादा ओआई बिल्डअप आपको देखने को मिल रही है पुट साइड। पहला है 10,400, बाद में 10,000 और बाद में 10,500। अभी हम क्या है कि कॉल साइड देख लेते हैं कि वहां कौन सी स्ट्राइक प्राइस पे आपको ज़्यादा ओआई बिल्डअप दिख रही है। तो जो सबसे ज़्यादा है वो 11,000 पे, उसके बाद आपको 10,600 पे दिख रही है और उसके बाद आपको 10,700 पे। और ये 10,700 और 10,800 पे दोनों ही सेम आपको ओआई बिल्डअप दिख रही है। तो जब हम कॉल साइड देखते हैं तो आपको इधर तीन स्ट्राइक प्राइस मिल रही है जो है 10,600, 10,700 और 11,000 का लेवल। तो अभी हम nifty के ऑप्शन चेन एनालिसिस से एक रेंज फाइंड करने की कोशिश करें तो वो आपको 10,400 से लेकर 11,000 तक मिल रही है। लेकिन हम टेक्निकल एनालिसिस के साथ इसको जोड़ के देखेंगे और वहां देखेंगे क्या इसके सपोर्ट है, क्या इसके रेजिस्टेंस है, और लास्ट में हम एक रेंज फाइंड करेंगे जो आपका next week के लिए रह सकता है। एक बार इसका चार्ट देख लेते सो और बेटर आइडिया है। तो जब हम इसका चार्ट देखते कि टोटल वाई का चार्ट देखो तो सबसे ज़्यादा आपको 11,000 पे दिख रहा है। बाद में आता है ये कॉल साइड है तो 11,000 कॉल साइड आपको सबसे ज़्यादा दिख रहा है। बाद में आता है 10,600 और बाद में पुट साइड आप देखो तो पुट साइड 10,400 है और बाद में 10,000 है। और जब हम इसमें चेंज इन ओआई देखते तो आपको चेंज इन ओआई में पुट साइड सबसे ज़्यादा चेंज इन ओआई होता हुआ दिख रहा है लास्ट डे, मतलब फ्राइडे के दिन। आप देखो इधर 10,400, 10,500 और 10,600 पे भी पुट ओआई इंक्रीज होता हुआ दिख रहा है। कॉल साइड देखें तो कॉल साइड 10,600 पे सबसे ज़्यादा हुआ है, बाद में हुआ है लेकिन इतना ज़्यादा नहीं हुआ है कंपेयर टू पुट साइड। तो इन सिंपल हम क्या है कि चेंज इन ओआई देखे फ्राइडे तो वो पुट साइड ज़्यादा हुआ। तो इन सिंपल इसका मीनिंग ये होता है कि आपका नॉर्मल मार्केट बुलिश रहने वाला है। तो ये हो गया आपका nifty का ऑप्शन चेन एनालिसिस।
अभी हम क्या है कि चार्ट पे देखेंगे क्या इसके सपोर्ट रेजिस्टेंस है और लास्ट में हम डिसीजन लेंगे क्या इसके सपोर्ट रेजिस्टेंस है और कौन सी रेंज में हमारा Nifty next week trade करने वाला है। तो अब हम आ चुके हैं nifty के चार्ट के ऊपर। तो इधर हम सपोर्ट रेजिस्टेंस फाइंड करने की कोशिश करेंगे और देखते हैं कौन सी रेंज में nifty हमारा रह सकता है। और दोस्तों अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते। तो पहले हम क्या है कि इसमें सपोर्ट देख लेते। तो जो हमारा nifty में पहला सपोर्ट होगा वो 10,500 का लेवल होगा, मतलब 10,490 है, लेकिन मैं क्या है कि एक राउंड फिगर लेके जा रहा हूँ, सो 10,500 का लेवल आपका पहला सपोर्ट होगा। अगर ये ब्रेक करता है तो हम नीचे की साइड देखेंगे तो वो आ रहा है 10,400। अगर आप ऑप्शन चेन एनालिसिस में भी देखो तो 10,400 पे एक अच्छी खासी और सबसे ज़्यादा वाई बिल्डअप थी। सो जो 10,400 का लेवल है वो आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो जो हमारा मेन हम बोलते हैं कि सपोर्ट कौन सा होगा वो होगा 10,400 का। अगर ये नीचे आता है तो 10,400 पे हमारी क्या है कि एक अच्छी खासी पहले तो देखना है कि वहाँ क्या हो रहा है। अगर आपको इधर से बुलिश साइन मिलता है तो वहाँ से आप बाइंग कर सकते हो। अगर ये इसको भी ब्रेक करके नीचे चला गया तो जो हमारा नेक्स्ट लेवल होगा सपोर्ट के लिए वो होगा 10,200 का लेवल। तो ये हो गए हमारे तीन सपोर्ट next week के लिए। 10,500 एक नॉर्मल सपोर्ट है, इंपॉर्टेंट सपोर्ट 10,400 है, और अगर ये इसको भी ब्रेक करके नीचे चला गया तो 10,200 का हमारा लास्ट सपोर्ट है। अगर हम रेजिस्टेंस की बात करें कौन सा रेजिस्टेंस next week के लिए रह सकता है, तो जो हमारा पहला रेजिस्टेंस है वो राइजिंग रेजिस्टेंस लाइन है। आप इधर देखो तो ये और ये लाइन ड्रॉ करके आप आगे इन्फिनिटी लाइन खींचते हो तो आपको एक बार इधर रेजिस्टेंस देखने को मिला है। हाल फिलहाल अपना nifty उसके आसपास ही है। अगर हम क्या है कि एक अप्रोक्स लेवल ले तो वो 10,700 के आसपास आ रहा है, जो ये लाइन के आसपास से हमारा nifty शायद ऐसा हो कि इधर रेजिस्टेंस लेके ये नीचे आ सकता है। तो पहला हमारा रेजिस्टेंस होगा वो ये राइजिंग रेजिस्टेंस लाइन होगी। आपको इसको देखना पड़ेगा क्योंकि ऐसा नहीं अगर ये क्या है कि एक सडनली मूव हो गया तो ये क्या है कि 10,650 के आसपास आएगा। अगर धीमे धीमे ऊपर जाता है तो 10,700 के आसपास आता है। तो आपको देखना पड़ेगा, आपको अपने चार्ट में ये ड्रॉ करना पड़ेगा। तो पहला रेजिस्टेंस है वो हमारी राइजिंग रेजिस्टेंस लाइन है, वो नियर अबाउट 10,700 के आसपास आ रहा है। इसके बाद का हमारा जो दूसरा रेजिस्टेंस है वो देख लेते, तो उसके लिए मैं एक बार फिबोनाची लेवल्स लगा देता हूँ, सो और आपको बेटर आइडिया है इसमें। तो अभी मैंने इस पे फिबोनाची एक्सटेंडेड लेवल लगा दिए, मैंने कहाँ से कहाँ ड्रॉ किया एक बार मैं आपको बता देता हूँ। तो पहला पॉइंट ये लिया, दूसरा पॉइंट ये, और एक्सटेंडेड वेव के लिए मैंने ये पॉइंट लिया है। तो ये अपर के लेवल आ रहे हो फिबोनाची एक्सटेंडेड लेवल से। तो अभी इसमें क्या है कि हम इसको वन आवर्स पे शिफ्ट कर लेते हैं, सो आपको और बेटर आइडिया आए और अच्छे से दिखे। तो मैं इसको वन आवर्स पे शिफ्ट कर लेता हूँ। तो जब आप इसको वन आवर्स पे शिफ्ट करते हो तो आप देख रहे हो कि ये एक लेवल आ रहा है जो आ रहा है 78 का, 0.78 का लेवल है। जो लेवल आ रहा है वो है 672। अभी हम क्या कर सकते हैं, तो आप देखो कि इधर से आपको क्या है कि एक राइजिंग रेजिस्टेंस लाइन मिल रही है, 0.78 का एक्सटेंडेड लेवल है, तो इसको आप रेजिस्टेंस की तरह मान सकते हो। तो इसको आप एक जोन की तरह लेके जा सकते हो। तो जो जोन होगा वो आपका 10,700 से लेके 10,670 तक रहेगा। अगर ये जोन में से आपको कोई भी रिवर्सल साइन दिखे डाउन साइड, तब आप इसमें सेलिंग के लिए जा सकते हो। और अगर ये इसको भी ब्रेक करके अपर चला गया तो जो हमारा नेक्स्ट लेवल होगा वो कौन सा होगा, तो जो हमारा इसके बाद का लेवल होगा वो होगा 10,830 का लेवल। तो जो ये लेवल है वो आपका क्या है कि इस कैंडल का लो है, सो मैंने इसको लिया है। तो ये जो लेवल है वो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है next week के लिए। तो अभी हम बात कर लेते हैं कि जो हमारा nifty है वो next week कौन सी रेंज में ट्रेड कर सकता है। तो मेरे हिसाब से हमारा nifty next week 10,200 से लेके 11,000 की रेंज में ट्रेड कर सकता है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। आप लाइक कमेंट करोगे तभी तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और ऐसे वीडियो आगे लेके आएंगे। सो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट video में, तब तक के लिए टाटा गुड बाय, जय हिंद।